हेलो दोस्तों कैसे हैं आप जैसे कि आपको टैडल देखके पत्रा लग रहा होगा कि आज की वीडियो में हम करने वाले हैं शाओमी की तरफ से आने वाले और करेंगे इसका प्योर रिव्यू कि इंडिया में लेना सही है या नहीं यह मैं क्यों बूल रहा हूं इसका रिजन बताऊंगा आपको बाद में तब तक करते हैं इस बॉक्स को अन्बॉक्स और देखते हैं यह काम कैसे करता है सब्सक्राइब कीजिए सॉफ्ट्राइक एस चैनल को और पहले अकन दवाना मत बूलना तो दोस्तो वीडियो शुरू करें दोस्तो इस बॉक्स में सब चैनिज लेंगुज में लिखा हुआ है जो हमें तो कुछ समझ नहीं आ रहा थोड़ा बहुत पिचर देखने से पता है चल पा रहा है कि इसे कैसे इंस्टॉल करना है लेकिन हम आपको बता देंगे तो इस पर जादा मत्था मारने की जरूत नह इन नोजल के इस्तमाल से आप अपने टैप और इस सेंसर के बीच कनेक्शन बना सकते हो यह अलग-अलग साइज में है तो जो आपके टैप में फिट हो जाए उससे यूज कर ऑटमेटिक वाटर फ्लो का मज़ा लेजिए अब आते हैं इस में डिवाइस पर दोस्तो जो यह आपके शेंसर हैं जिसके पास हाथ लाने से यह सेंस डिटक्ट करके दोर को उपन कर देता है और वाटर फ्लो होने लगता है यह हमेशा ओन रहता है जैसे कि अभी भी यह डिवाइस औन है जैसे ही इसके सेंसर के पास मेरा हाँ जाता है तो इसमें से कट-कट की आवाज आ रही है इसमें इन-बिल्ट बैटरी है जिसकी वज़र से वाटरप्रूफ बन जाता है जो की बॉक्स में दिया भी है इसे चार्ज करने के लिए आपको चाहिए होगा Micro USB केबल और इसकी चार्जिंग काफी लंबे समय तक चलती है तो चार्जिंग के लिए आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी इसमें और भी चीज मिलती है इसके साथ जैसे ये पेपर जिसमें भरा है दुनिया भर का गया और टूल जिसकी मदद से आप अपने घर में बिना किसी और की मदद के ये डिवैस को लगा सकते हो और आपको कुछ रिंग्स मिलते हैं जिसको आपने इन नोजल के उपर लगाना है ताकि इस डिवाइस में मिटती वगेरा ना जा पाए अब बताता हूं इन सब को यूज कैसे करना है आपको नोजल के इस हिस्से को उपर अपने टैप से जोड़ दीजिये बस इतना असानी से करनाइक हो जाता है और बस इसके नीचे या राइट साइट पर हात लाईए और पानी का सही से इस्तमाल कीजिए और कभी निकालना पड़े तो इस टूल की मदद से इस उबरवाले पोर्शन को नीचे के तरफ पुश कीजिए और ये अराम से अलग हो जाएगा और को दो जात हुआई- और निकाल हो जाएगा करढम में ट्रचा ऊके बदर्शिए में paranoid ऐे वाह हो जाएगा अब दोस्तों यह सब थे इसके फीचर अब इसके बात कुरते हैं कौन के बारे में जाद दो नॉर्मल इंडेन टैप में यह इस्तमाल नहीं होता आपको ऐसे टैप चाये जिसमें यह रिंग्स उसमें लगती हो और नॉर्मल इंडेन घरों में ऐसा बहुत कम टैप हमें देखने को मिलती है अगर आप ये लेने की सोच रहें तो सबसे पहले अपने घर में चक कर लिजिए कि ऐसे जिनमें rings बनी हती है वो आपकी घर में tap है कि नहीं अगर नहीं है तो आप market में उसे साथ नहीं खरी सकते हैं दोस्तो ये था पहला कौन अब दूसरा कौन ये है कि ये काफी बड़ा है और नॉर्मल इंडिन डिवाइज में जो wash basin का tap होता है वो थोड़ा नीचे होता है और इसे लगाने के बाद और नीचे से water flow शुरू हो जाता है जैसे मेरे घर में जो wash basin का tap वो थोड़ा नीचे है और इसे लगाने के बाद और नीचे हो गया और नीचे से water flow होने लगा जो daily use पर इस्तमाल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है जिससे जो हम लोग चाते थे कि wash basin पर कोई जाये तो premium feel हो तो वो नीचे हो पाता दोस्तों एक misunderstanding जो मिरे साथ हुई थी वो मैं आपके साथ share करना चाहता हूँ कि जो misunderstanding मिरे साथ हुई थी वो शायद किसी और के साथ भी हो सकती है दोस्तों market में जो tap आते हैं जिन में वो ring रहती है वो किसी रह किसी चीज से ढखी रहती है या तो वो filter से ढखी रहती है या तो ऊपर normal से ढखी रहती है जिससे वो दिखती नहीं है और confusion मुझे यह हुआ कि मैंने सोचा कि normal जो tap जो हमें market से मिलेंगे वो rings हमें दिख रहे होंगे जिसमें हम इस device को connect कर सकते हैं सीधा और अपने इस्तमाल में ले सकते हैं और दोस्तों इसे के चलते मैं अपने दोस्तों के घर गया कि उनके घर पर वैसे टाइप हो जो मैं इस device को use कर सकूँ जोस्तों इसके जो की चलते हैं पूखने के बाद तो मैं दिमाग में आया कि जिस टैप में भी कट देखने को मिलता है वहां से वो खुलता है जहां से हम इस डिवाइस को उसमें लगा सकता है और फिर जब मैंने वापस अपने घर में देखा तो वाश बेसिन का टैप कुछ ऐसा ही था जिसको खोलने के को में निकाल देता तो इन शॉट उस धक्कन ने हमें धक्कन मना दिया खैर आपको हमने इस बारे में बता दिया तो अगर आपके पास भी ऐसा कोई टैप है तो उसका धक्कन हटाकर आप इसे यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तों हमने इस डिवाइस को लेकर अपनी ओपिडि दिये हमने इसमें कुछ कमाल के फीचर बता है और कुछ नुक्सान तो आपको अगरी डिवैज अच्छा लगाओ तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिक दिया है वहां से आप ले सकते हैं बागी दोस्तों आज के लिए इतना ही अगली वीडियो में फिर मुलाकत होगी तब के लिए अपना ख्या लखेगा दुआओं में याज लखेगा